बरेली विकास प्राधिकरड यानी BDA ने एक बार फिर से राम गंगा नगर अवासी योचुना के सेक्टर 4, 5, 10, 11 और 12 के भुखंडों की बिक्री प्रक्रिया खोल दी है राम गंगा नगर अवासी योचुना में अपनी जमीन लेनी के लिए लोगों के लिए यह एक अच्छा मौका है BDAVC जोगिंदर सिंग ने बताया कि इन भुखंडों के लिए 14 मार्च से रेजिस्ट्रेशन शुरू कर दिये गया है जो कि 5 अपरेल तक किये जाएंगे इसके बाद इन भुखंडों के रेजिस्ट्रेशन के प्रक्रिया रोग दी जाएगी BDAVC ने बताया कि सेक्टर 4, 5, 10 और 12 में कुल 185 भुखंड है इस भुखंड की कीमत तिरपन लाग है यह भुखंड 200 वर्ग मीटर में होगा इसके पंजिकरर के लिए 5.5 लाग रुपए धनराशी रखी गई है वहीं सेक्टर 4, 5, 11 में कुल 92 भुखंड है एक भुखंड 112.50 वर्ग मीटर का है एक की कीमत 29, 81,250 रुपए है इसके रेजिस्ट्रेशन फीज 2, 99,125 रुपए तै की गई है ठीक इसी तरह से सेक्टर 5, 11 और 12 में 162 वर्ग मीटर की 206 भुखंड है एक की कीमत 42.93 लाग है जबकि इसकी पंचकरण फीज 2, 39,300 रुपए है सेक्टर 10 में 284 वर्ग मीटर के 84 भुखंड है एक की कीमत 76.32 लाग है इसकी रेजिस्ट्रेशन फीज 7, 63,200 है वहीं बात करें सेक्टर 12 में भुखंडों की तो इहां पर 150 वर्ग मीटर के कुल 16 भुखंड है जिसमें से एक की कीमत 49.75 लाग रुपए तै की गई है इसकी पंजी करण फीज 3,97,700 रुपए है वहीं सेक्टर 5 और 10 में भुखंडों की संख्य 28 है इसका एक भुखंड 450 वर्ग मीटर का है एक भुखंड की कीमत 1,19,25 लाग है जिसकी पंजी करण फीज 11,92,500 है बीडिये वीसी जोगिंदर सिंग ने बताया कि अब तक है बीडिये की तरफ से कुल करीब 400 करोड रुपए की FD कर चुके हैं जिसमें से 100 करोड रुपए की FD मंगलवार को उन्होंने की है इस तरह से जो बीडिये अभी तक घाटे में चल रहा था वहीं बीडिये अब करो सिस्टम दिया और लोगों को देखे आज भी विश्वास है कि प्राधी करन के अगर स्कीम निकलती है प्लोटिंग निकलती है तो लोग उसमें अपलाई करते हैं हमारी टीम ने जितना भी मार्केट है हमारा उसको हम लोग कैप्चर करें हम लोग जैसे भी हमारी जो डिमां हम लोग अब लगवाग डेढ़ यार से दोहार प्लोट हम लोग निकाल चुके हैं और उसका क्या करते हैं हम लोगों को जो प्राप्त हुआ है जो अच्छा हमको रेट मिला है लगवग 26500 जो हमारा स्कूर पर स्कूर मेटर का प्लोटिंग है जो अभी हमने रिजन आज भी निकाला है लगवग 671 जो हमारे प्लोट से आज भी होली के उप्लोट में हम लोग ने निकाले गए तो यह उमीद है और भी हम लोगों का लाप मिलेगा और प्रादी करन आगे भी उंचाहियां चुएगा यह ढ़िया है और उमीद करते है कि आगे भी इस इस तितिश्ज ये चिरेंग